Elvish यादव की टॉक्सिक बयान पर elvisha फैंस हुए नाराज। Elvish यादव ने तोड़ा elvisha फैंस का दिल। तो इस वीडियो को कीजिए मैक्सिमम लाइक और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कीजिए Dekh Tamasha Tv का। कुछ लोगों को खुश करने के लिए Elvish यादव है ना, अपने ही गेम में रायता फैला चुके हैं, अपनी ही दोस्ती में कई सारे फैंस को नाराज़ कर चुके हैं। हालांकि मैं आपको बता दूं, Elvish यादव का कोई भी इंटेंशन नहीं था किसी को भी परेशान करने को, किसी को भी टॉक्सिक कहने का, लेकिन जिस तरीके से टॉक्सिसिटी चल रही थी ये सभी को पता है टॉक्सिसिटी कौन फैला रहा है, सोलो फैला रहे हैं या फिर शिपर्स। और मैं आपको एक बात बता दूं Elvish भाई, एक बात आप याद रखना, elvisha फैंस वो फैंडम नहीं है। इन्होंने कभी भी आपको एज एन कपल शिप नहीं किया, एज एन फ्रेंड ही किया है। जाकर दूसरे फैंडम में देख लो अगर आपको देखना हो तो, लोगों ने तो शादी और बच्चे न जाने क्या क्या करवा दिए। elvisha वालों को फिर भी अपनी लिमिट पता है, elvisha वालों ने कभी भी अपनी लिमिट को क्रॉस नहीं किया है। और ये बात तो सभी को पता है। Elvish यादव को भी थोड़ा सा और मैच्योर हो जाना चाहिए, उनको भी ये बात समझना चाहिए कि बड़े बड़े सेलिब्रिटी को भी लोग शिप करते हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि वो उनके हिसाब से चलेंगे। लेकिन हाँ, जब शिपिंग फैंडम खड़े होते हैं तो आपकी केमिस्ट्री को और भी ज़्यादा अप्रिशिएट किया जाता है। इन the near future अगर आप एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री में रहोगे तो Elvish यादव हो या Manisha रानी हो या फिर अभिषेक मल्हन, कई लोगों के साथ नाम जुड़ेगा, लेकिन जो केमिस्ट्री जिसके साथ पसंद आएगी उसके साथ सबसे ज़्यादा बड़ा फैंडम खड़ा होगा। और ये होता ही है, ये सच्चाई है। बड़े बड़े सेलिब्रिटी के आज भी फैंडम है, ऐश्वर्या सलमान के आज भी फैंडम है, सलमान और कैटरीना जो कि बिल्कुल अलग हो चुके हैं, अपनी अपनी लाइफ में आगे बढ़ चुके हैं, लेकिन बावजूद उसके भी लोग इनको एक साथ देखना पसंद करते हैं। तो यहाँ पर मैच्योरिटी मैं समझता हूँ कि क्रिएटर को भी दिखाना चाहिए। हालांकि मैं एक बात आपको बता रहा हूँ, हम Elvish को, Manisha को, दोनों को एज कंपेयर टू ना बिग बॉस के घर में जो शिपिंग फैंडम के लोग हैं ना, उन्होंने Manisha के ही वजह से Elvish को पसंद किया था। Elvish का जो बिल्कुल सा कैरेक्टर चेंज हुआ ना, वो Manisha से मिलने के बाद हुआ था। Elvish खुद इस बात को मानते हैं कि वो उनका स्वभाव बहुत गुस्सेल था, लेकिन Manisha से मिलने के बाद जो Elvish में बदलाव आया वो शायद Manisha के ही वजह से आ सकता है, इसके अलावा और कोई रीज़न नहीं हो सकता है। ये खुद Elvish ने बिग बॉस में भी कहा था। और अगर आप बिग बॉस की बात को अगर आप झूठ मानते हो ना, तो मैं समझता हूँ कि बिग बॉस एक रियलिटी शो नहीं हो सकता है। Elvish यादव को लोगों ने क्यों जिताया, उसका एक बड़ा रीज़न मैं आपको बताता हूँ। Elvish और Manisha को आज अगर इतना ज़्यादा प्यार मिल रहा है ना, तो उसका एक बड़ा रीज़न है कि ये दोनों रियल थे। सिद्धार्थ शुक्ला को बिग बॉस में क्यों जिताया था? सिद्धार्थ शुक्ला रियल था। शहनाज गिल को आज भी बिग बॉस के बाद से इतना ज़्यादा पॉपुलैरिटी मिली है क्योंकि शहनाज रियल थी, Manisha रानी रियल थी और आज भी रियल दिख रहा है। इवन Manisha ने ना शिपिंग फैंडम को एटलीस्ट कभी भी हर्ट तो नहीं किया है। Elvish यादव ने अपने कुछ टॉक्सिक फैंडम को लेकर अपने कुछ टॉक्सिक फैन को टारगेट करने गए और elvisha फैंस हर्ट हो गए हैं। अब यहाँ पर कुछ वो कमेंट है जो आप भी देख सकते हो, कुछ लोग जो हैं वो बहुत ज़्यादा इमोशनल हैं। मैं आपको एक बात बता दूं, Elvish Yadav in the near future Manisha के साथ प्रोजेक्ट करेंगे, तो elvisha फैंस भी थोड़ा सा कूल डाउन हो जाइए, आप लोग भी बहुत ज़्यादा निराश मत होइए। लेकिन हाँ, मैं आपको हमेशा कहूँगा आप इंडिविजुअल भी सपोर्ट कीजिए, Manisha को सपोर्ट कीजिए, Elvish को सपोर्ट कीजिए। और एक बात मैं कहना चाहूँगा, चाहे वो क्रिएटर हो या फैंस, ये बात तो इतने तो सभी मैच्योर है, सभी को पता है किसी के कहने से कुछ नहीं होता है, लेकिन एटलीस्ट ना फैंस का भी इमोशन आपको समझना चाहिए अगर आप इतने बड़े लेवल पर हो तो। एक यूज़र ने लिखा, Manisha जैसा कोई नहीं, वो उसने किसी को बुरा नहीं बोला, उसने किसी के सामने किसी को बुरा नहीं बोला। ये चीज़ उसकी मुझे सबसे ज़्यादा पसंद आती है, वो बहुत आगे जाने चाहिए, मेरी दुआ है उसको। अगले एक और यूज़र ने लिखा, हम नाराज़ हैं सब elvisha वाले, हम सब ने बहुत सपोर्ट किया दोनों को बिग बॉस में देखकर कपल को पसंद किया। पहले Elvish अपने व्लॉग में बोलता था elvisha वाले कैसे, और अब गुस्सा हम पर निकाल गया। अगले एक और यूज़र ने बहुत ही इमोशनल मैसेज Elvish के व्लॉग पर लिखा है, trust me bye to Manchale ji, side of your really emotional for me but I did good bye Manchale ji, मिलेंगे किसी जन्म में। तो ये इमोशनल मोमेंट है elvisha वालों का। अब Elvish यादव को इसके लिए स्टैंड लेना चाहिए और आप यकीन मानिए स्टैंड आएगा Elvish की तरफ से। Elvish खुद भी नहीं चाहता है कि elvisha वाले नाराज़ हों। इवन elvisha को सबसे ज़्यादा प्रमोट भी Elvish ने ही खुद किया है। आप बताना कमेंट बॉक्स में आपका क्या है ओपिनियन, क्या आप भी मानते हो कि सोलो टॉक्सिसिटी के चलते, कुछ बड़ी लड़ाइयों के चलते कुछ छोटी जो छोटा फैंडम था उसको पीसा गया है जानबूझकर इस लड़ाई में? मैं जानना चाहूँगा आप सभी का ओपिनियन कमेंट बॉक्स में, और इसी तरीके की वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।